नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar, मैं हूं आपके साथ शिवानी पांडे। धारा 370 हटने के बाद कश्मीर आजाद हो गया है, लेकिन कश्मीर की आजादी पाकिस्तानी को हजम नहीं हो रही है। पाकिस्तानी वैसे तो हमारे कश्मीरी भाई बहन तो बहुत करते रहते हैं और भौंक भौंक के कहते हैं कि कश्मीर हमारा है, हमारा है, लेकिन मुझे आज तक समझ नहीं आया कि आखिर पाकिस्तानी किस आधार पर कहते हैं कि कश्मीर उनका है। अरे कश्मीर कोई लड्डू है क्या जो तुम्हारा है? याद रखना वो भारत का अभिन्न हिस्सा है। धारा 370 की जंग लगी, जंजीरें क्या टूटी, तुम लोगों से कश्मीरियों की आजादी हजम नहीं हुई। तुम पाकिस्तानियों के खोपड़े खाली हैं और अकल घुटनों में है। आखिर तुम लोगों को खुशी क्यों होगी? क्योंकि तुम लोग तो कश्मीर के लोगों को गुलाम बनाकर रखना चाहते थे। तुम लोग चाहते थे कि वो हमेशा अशिक्षित रहें, क्योंकि जिस दिन वो पढ़ लिख गए उस दिन तुम लोगों के खिलाफ आवाज बुलंद कर देंगे और तुम्हारे आतंकियों के लिए घाटी में आतंक फैलाना मुश्किल हो जाएगा। अरे कश्मीर की बात जब खुद अपने घर में अपनी बेटी मलाला यूसुफजई को तुम बर्दाश्त नहीं कर सके तो उन्हें कैसे करोगे? प्रधानमंत्री मोदी ने धारा 370 हटाकर ऐसा मुक्का मारा है Pakistan के चेहरे पर कि थर-थर कांप कर यूएन की शरण में चला गया है। अरे जब अकेले बहादुरी दिखाने में इतनी हवा खराब होती है तो क्यों भेजते हो अपने अंधे गिद्धों को भारत के बाड़े में? चलो Pakistan, आज याद दिलाती हूँ तुम्हें कुछ, आज तुम्हारी औकात दिखाती हूँ तुम्हें, आज तुम आईना देख लो, सच्चाई क्या है कान खोल कर सुन लो। तुम्हारा मीडिया आजकल वैसे बड़े गुणगान कर रहा है तुम्हारे मुल्क के बारे में। भारत को बड़ी धमकियां मिल रही हैं पाकिस्तानी मीडिया की ओर से। आजकल भीगी बिल्ली शेर बनने की कोशिश कर रही है। वैसे भारत का नाम सुनते ही गला सूख जाता होगा तुम लोगों का, थर थर कांपने लगते होंगे, पैर थर थर कांपने लगते होंगे, दिल की धड़कनें तेज हो जाती होंगी, क्योंकि हर सेकंड प्रधानमंत्री मोदी का खौफ तुम्हारे दिमाग में बना जो रहता होगा। वैसे Pakistan से पूछना चाहूंगी कि how is the खौफ, और Pakistan से जवाब आएगा high sir, very high sir. Pakistan में डर का जो माहौल बना है वो देखने लायक है। चलो आज तुम्हें भारत की सैन्य ताकत का एक छोटा सा ट्रेलर देती हूँ। भारत के पास 48 न्यूक्लियर वॉरहेड है और Pakistan के पास सिर्फ 36। भारत के पास 2600 एटम बम की क्षमता है और Pakistan के पास केवल 350। भारत के पास 13 लाख से भी ज्यादा सैनिक हैं और Pakistan के पास केवल 6 लाख। भारत के पास 4426 टैंक है और Pakistan के पास केवल 2182। भारत के पास 295 युद्धपोत हैं और Pakistan के पास केवल 197। भारत का रक्षा खर्च 3.2 लाख करोड़ रुपए है और Pakistan का सिर्फ 48,000 करोड़ रुपए। अब देख लो Pakistan, खुद हिसाब किताब लगा लो कि किसमें कितना है दम। भारत के पास उसकी खुद की फिल्म इंडस्ट्री है जो भारत को आर्थिक रूप से और मजबूत बनाती है। भारत के खिलाड़ी कितनी बार ओलंपिक मेडल जीत कर आ चुके हैं। भारत की क्रिकेट टीम जहां जाती है देश का नाम रोशन करके आती है। और तुम्हारे पास क्या है Pakistan? मैं बताती हूँ क्या है तुम्हारे पास। तुम्हारे प्रधानमंत्री इमरान खान है और उनका भीख वाला कटोरा, जिसके साथ गूगल ने भी उनकी एक तस्वीर डाली है। वाकई तुम लोगों को शर्म नहीं आती? खुद तो ऐसे दहाड़ते हो जैसे विश्व विजेता हो गया, अलेक्जेंडर की आत्मा अंदर आ गई होगी, और वहां तुम्हारे इमरान खान भीख मांग रहे हैं। अरे कुछ तो शर्म करो पाकिस्तानियों। इधर बड़बड़ाने से अच्छा है कटोरा पकड़ो और जाके मदद करो अपने इमरान खान की। पूरे मुल्क के लिए वो अकेले ही भीख बटोर रहे हैं।
जाओ और मदद करो और नक्शे में अपने मुल्क का साइज देख लेना जरा। ये मत भूलना पाकिस्तानियों की भारत ने एक टुकड़ा दिया है रहने के लिए, तो थोड़ा शांति और अमन के साथ रहो। खाने के लिए सब्जियां नहीं है, पेट भूखे हैं, लेकिन जबान है कि कैंची हो चली है। चलो आज असलियत देख ली होगी तुम लोगों ने, और अगली बार जब आना भौंकने से पहले ये सारे आंकड़े याद कर लेना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।